Hello everyone, I am Nisha Lamba and I welcome you all to our channel StudyIQ Judiciary. तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख मिलती रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिला माय लॉर्ड, इंसाफ नहीं मिला। मिली है तो सिर्फ ये तारीख। सनी देओल की फिल्म दामिनी के इस डायलॉग को कौन नहीं जानता। कहने को तो ये सिर्फ एक फिल्म का डायलॉग है, लेकिन दुख की बात यह है कि जिस स्थिति को ये डायलॉग दर्शाता है वो असलियत से बहुत ज्यादा दूर नहीं है। Indian legal system दुनिया के सबसे पुराने लीगल सिस्टम्स में से एक है, पर यह बात किसी से छुपी नहीं है कि हमारे legal system में बहुत सी खामियां हैं, जिसके चलते लोगों का कानून और न्याय से भरोसा उठता जा रहा है। क्योंकि हमारे देश में इंसाफ तो मिल जाता है, लेकिन इंसाफ मिलने में बहुत देरी हो जाती है। एक बहुत पुराना सिद्धांत है, justice delayed is justice denied, यानी न्याय में देरी ही अन्याय है। इसका मतलब यह है कि किसी को न्याय मिल तो गया, लेकिन उसमें बहुत ज्यादा देर हो गई, तो उसको असल मायने में न्याय नहीं कह सकते। हाल ही में दिल्ली हाईकोर्ट में इंसाफ मिलने में देरी के कारण एक महिला ने केस वापस लेने की परमिशन मांगी। महिला ने कोर्ट को स्पष्ट रूप से कह दिया कि बार बार नहीं आ सकते जज साहब, नहीं चाहिए इंसाफ, आप केस को खत्म कर दो। इस पर कोर्ट ने भी कहा कि यह है litigation fatigue, यानी मुकदमेबाजी की थकान। आगे की कहानी बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप StudyIQ Judiciary के साथ अपनी तैयारी करना चाहते हैं और अच्छे ऑफर का वेट कर रहे हैं तो आज ही आपके पास आखिरी मौका है, क्योंकि ग्रेट लर्निंग डे सेल आज 12 बजे खत्म हो जाएगी। अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो यूज करें मेरा कोड निशा लाइव। मेरा कोड निशा लाइव इस्तेमाल करके आपको मिल जाएगा ये कोर्स 26,000 में। वीडियो के एंड में मैं आपको इस कोर्स की डिटेल्स के बारे में बताने वाली हूं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वापस आते हैं अपने केस पर। देखिए, इस केस में दिल्ली में एक महिला ने आरोपी के खिलाफ एक क्रिमिनल केस फाइल किया था और कोर्ट में इस केस की कार्रवाई चल रही थी। कार्रवाई के चलते चलते शिकायतकर्ता और आरोपी दोनों ने मामले को निपटाने की अनुमति के लिए दिल्ली हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। महिला ने कोर्ट से मामला वापस लेने की परमिशन मांगी और इसका कारण स्पष्ट किया कि उसको बार-बार अपना काम छोड़ के कोर्ट आना पड़ता है, वो मामले की सुनवाई के लिए बार-बार कोर्ट नहीं आ सकती और मुकदमे के चलते बार-बार कोर्ट आने के तनाव और थकावट के चलते केस वापस लेना चाहती है। इसी बात पर जस्टिस अनूप भंभानी ने कहा कि यह है मुकदमेबाजी की थकान। उन्होंने कहा, अब 10 में से 7 मामलों में केस वापस लेने का असली कारण यही है।
इसे ही मुकदमेबाजी की थकान कहते हैं कि आप केस को आगे बढ़ाने के लिए अदालत नहीं आ सकते। उन्होंने ये भी कहा, अब 10 में से 7 मामलों में केस वापस लेने का असली कारण यही है। इसे ही आप मुकदमेबाजी की थकान कहते हैं कि आप केस को आगे बढ़ाने के लिए अदालत आ ही नहीं सकते। उन्होंने ये भी कहा कि इस केस में ऐसा नहीं लगता कि केस को वापस लेने का इकलौता एक यही कारण है। जस्टिस बम्भानी ने कहा कि शिकायतकर्ता एफआईआर इस वजह से भी वापस ले रही हैं क्योंकि वो जानती हैं आरोपी केस की सुनवाई के दौरान अपने सवालों से उसे और शर्मिंदा करेंगे। दिल्ली हाईकोर्ट ने फाइनली इस मामले को वापस लेने की अनुमति देने पर सहमति दे दी, लेकिन दिल्ली हाईकोर्ट ने शर्त यह लगाई कि जो भी ये लिटिगेशन हुई है उसकी जो भी कॉस्ट है, जो भी खर्चा है, उसका भुगतान आरोपी करेगा। कोर्ट ने कहा यह स्पष्ट है कि दो कारण हैं जिनके कारण महिला को मामला वापस लेना पड़ रहा है। पहला ये कि मामले को आगे बढ़ाने में समय लगता है और दूसरा ये कि जांच के दौरान उसे शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। इस वजह से कोर्ट ने आरोपी पे फाइन लगाया है। हालांकि आरोपी के वकील ने कोर्ट से यह आग्रह करने का प्रयास किया था कि ये लीगल एड का मामला है, इसलिए जुर्माना ना लगाया जाए, लेकिन कोर्ट ने इस रिक्वेस्ट को मानने से साफ इनकार कर दिया। जस्टिस बम्बानी ने कहा कि फाइन तो देना पड़ेगा, अगर नहीं दिया तो मामला चलता रहेगा। फाइनली मामले के निपटारे की शर्त के रूप में आरोपी पर दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया। अब इस केस से कई सवाल खड़े होते हैं। इस मामले को देखते हुए लगता है कि एकेडमिक रूप से दुरुस्त दिखने वाला हमारा लीगल सिस्टम कितनी खामियों से ग्रस्त है। ये एक बहुत ही चिंताजनक स्थिति है कि दुनिया की इतनी बड़ी डेमोक्रेटिक कंट्री में इंसाफ को लेकर ये स्थिति है जहां का संविधान भी जस्टिस की गारंटी हमें देता है। भारत के संविधान का आर्टिकल 21 भी स्पीडी जस्टिस यानी शीघ्र न्याय के मौलिक अधिकार को हमें प्रदान करता है। जब इन सिद्धांतों की चर्चा करते हैं तो सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन प्रैक्टिकल रियलिटी कुछ और ही है। मार्च 2024 में honourable chief justice D Y Chandrachud ने भी ये बयान दिया था कि कोर्ट्स को एफर्ट्स डालने चाहिए, कोशिश करनी चाहिए कि भारत के कोर्ट्स तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख वाले कोर्ट्स ना बने। उसके लिए जरूरी है कि हमारे कोर्ट्स के पास अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर हो, जजेस की वैकेंसीज को पूरा किया जाए, लॉयर्स भी अपनी ड्यूटी, अपनी जिम्मेदारी को समझें और बार-बार एडजर्नमेंट्स ना मांगे, बार-बार अलग से डेट ना लगवाएं और प्रोसीजरल लॉज में भी कुछ बदलाव करके जो मैकेनिज्म है उसको और फास्ट बनाया जा सके ताकि हमारा जस्टिस डिलीवरी सिस्टम और दुरुस्त हो पाए। उसके अलावा आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट को भी बढ़ावा दिया जाना चाहिए। बस यही कुछ और आइडियाज हैं, अगर आपके पास कुछ आइडियाज हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और आपकी क्या राय है इस केस को लेकर और Indian legal system को लेकर, वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
अब मैं आपको बताती हूँ Eklavya judiciary foundation batch के बारे में। देखिए, Eklavya judiciary foundation batch पहले आया, सक्सेसफुल रहा, इसलिए Eklavya 2.0 judiciary foundation batch StudyIQ ने लॉन्च किया है। इसकी क्लासेस 2 सितंबर से शुरू होने जा रही हैं, लेकिन जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ग्रेट लर्निंग डे सेल, ये बस आज खत्म हो जाएगी। आज भी बारह, रात बारह बजे तक ये सेल वैलिड है। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपके पास बहुत ही कम टाइम बचा है इस सेल का फायदा उठाने का। इस सेल का फायदा उठाने का एक ही तरीका है, आपको इस्तेमाल करना है मेरा कोड निशा लाइव। मेरा कोड निशा लाइव इस्तेमाल करके आपको मिल जाएगा मैक्सिमम डिस्काउंट, और डिस्काउंट के बाद ये कोर्स आपको पड़ेगा मात्र छब्बीस हजार रुपए में। छब्बीस हजार में आपको ये कोर्स खरीदना है, तो ये कोड लगाना मत भूलिएगा। इस कोर्स के अंदर जो तीन अच्छे फीचर्स हैं वो पहले बताती हूँ, फिर बताऊंगी इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिल रहा है। देखिए, इस कोर्स में आपको मिल रहा है पचास परसेंट रिफंड। कब? जब एडमिशन लेने के दो साल के अंदर अंदर आप प्रीलिम्स क्लियर कर लेंगे किसी भी स्टेट का, तो आपको आपकी फीस का पचास परसेंट पैसा वापस मिल जाएगा। उसके बाद आपको और क्या मिल रहा है, अगर आपने दो साल के अंदर अपना जो इंटरव्यू है वही क्रैक कर लिया, यानी आप जज बन गए, तो अपनी पूरी फीस वापस लेकर जा सकते हैं। साथ ही हमसे एक्स्ट्रा पचास परसेंट अपनी फीस का हमसे लेकर जाएंगे, यानी आपको मिल रहा है एक सौ पचास परसेंट रिफंड। और ये बैच इतना अच्छा है, इस बैच के अंदर आपको प्रीवियस जजेस, एक्सपीरियंस्ड फैकल्टीज, प्रीवियस एपीओज और उसके अलावा इस बैच की स्ट्रैटेजी भी इतनी फुल प्रूफ है कि हम आपको अश्योरेंस दे रहे हैं कि अगर आपने हमारे साथ पढ़ाई की, आपने सारी क्लासेस लगाई, सारा मटीरियल पढ़ा, सारे टेस्ट लगाए, सारे मॉक सेशंस अटेम्प्ट किए, तो आपका एग्जाम जरूर निकलेगा। अगर नहीं निकला तो उस केस में आपको हम एक साल और मदद करेंगे ताकि आपका एग्जाम निकल ही जाए। तो आपको मिल जाएगी एक साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। जनरल वैलिडिटी कितनी है? जनरल वैलिडिटी है दो साल की। पर क्या दो साल का टाइम लगेगा हमें केस खत्म, सिलेबस खत्म करने में? Answer is no. हमें सिर्फ दस से बारह महीने का टाइम चाहिए आपका सिलेबस खत्म कराने के लिए। बाकी का जो टाइम है वो आपकी तैयारी के लिए है, ताकि आप टेस्ट देते रहें, अपने आप को प्रिपेयर करते रहें, एग्जाम के लिए तैयार करते रहें। इस बैच के अंदर आपको क्या-क्या मिल रहा है? इस बैच के अंदर आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों ही स्टेजेस की तैयारी कराई जा रही है। साथ साथ इस बैच में आपकी जो क्लासेस हैं वो रोज होंगी, दो दो घंटे की चार दो क्लासेस होंगी, यानी चार घंटे की टोटल आपकी क्लासेस होंगी एक दिन में। ये क्लासेस आप अपने घर बैठ के अपने लाइव, आप लाइव अटेंड कर सकते हैं अपने फोन या लैपटॉप की स्क्रीन पर। ये जो क्लासेस होती हैं, ये क्लासेस में आप साथ के साथ अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको अलग से कुछ करना पड़ेगा, आप साथ के साथ मैसेज करिए, साथ के साथ अपना माइक अनम्यूट किए, कीजिए, तो चैट के थ्रू या फिर वर्बल कम्युनिकेशन के थ्रू आपके जो डाउट्स हैं वो साथ के साथ क्लियर होते हैं। तो आपको कहीं शिफ्ट होने की जरूरत नहीं है और आपको ये टेंशन लेने की भी जरूरत नहीं है कि आपके डाउट्स क्लियर नहीं किए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा हर क्लास के साथ आपको मिलते हैं दस से बारह एमसीक्यूज, जो आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलते हैं, जो भी टॉपिक कवर हुआ उसके एमसीक्यू साथ के साथ मिल गए, तो प्रीलिम्स की तैयारी हो गई। फिर हर संडे जो आपको हफ्ते में कराया था उसके आपको टेस्ट मिल जाएगा, मेंस आंसर राइटिंग का क्वेश्चन मिल जाएगा, आपको क्वेश्चन लिखना है, आपको हमें आंसर भेजना है, आपका आंसर चेक किया जाएगा, आपको फीडबैक दिया जाएगा। आपको हर सब्जेक्ट के क्रक्स नोट्स भी मिलते हैं, जिससे कि आपकी प्रीलिम्स और मेंस की दोनों की ही तैयारी करने में आपको बहुत मदद मिलती है। इसके अलावा यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको आ, मैं बताना भूल गई, बता देती हूँ कि आपको आ, सारे के सारे मेजर लॉज, माइनर लॉज, पंद्रह स्टेट्स के लोकल लॉज, इंग्लिश, हिंदी, आपका पूरा करंट अफेयर्स का पोर्शन, उसमें आपका लीगल करंट अफेयर्स और जीके, आपका जनरल करंट अफेयर्स दोनों आएगा। इसके अलावा पूरी की पूरी आपकी स्टैटिक जीके यहाँ पे कराई जा रही है। तो बेसिकली आपको एडमिशन लेने के बाद कुछ सोचने की जरूरत नहीं है कि मुझे यहाँ से पढ़ना है, वहाँ से पढ़ना है, ये वाला मटेरियल कहाँ से इकट्ठा करना है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सारी टेंशन आपकी हम ले रहे हैं। और उसके बदले आपको कितना हार्डली छब्बीस हजार रुपये पे करने पड़ रहे हैं। और छब्बीस हजार कितने टाइम के? तीन साल के। तो तीन साल के छब्बीस हजार का आप खुद ही हिसाब लगा लीजिए कि महीने का कितना हुआ और फिर एक दिन का कितना हुआ, राइट। तो और उसमें भी आपको रिफंड्स का एक ऑप्शन मिल रहा है, तो बहुत अच्छा मौका है, आप इसे गवाइएगा नहीं और जल्दी से एडमिशन लीजिए। अगर आपको कम प्राइस में चाहिए तो छब्बीस हज़ार आप।